स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास नाइन्थ का आपका जो social science का सब्जेक्ट है बच्चों, हिंदी में जिसे हम सामाजिक विज्ञान कहते हैं, ठीक है, इसके हिस्ट्री यानी कि इतिहास के सब्जेक्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट मैप यानी कि मानचित्र के बारे में। बेसिकली बच्चों हिस्ट्री से हम इस वीडियो में केवल एक ही ऐसा मैप डिस्कस करेंगे बच्चों जो कि आपके मिड टर्म एग्जाम के साथ साथ आपके फाइनल एग्जाम के लिए भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उस एक मैप की बहुत अच्छे से आपको मैं प्रैक्टिस भी कराऊंगा, उससे संबंधित जो भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं बिना देरी करते हुए। अगली वीडियो जो रहेगी वो आपकी geography की मैं बना दूंगा और geography की वीडियो का लिंक आपको आई बटन में दे दिया जाएगा। ओके, इस वीडियो को देखने के बाद आपका कोई भी क्वेरी क्वेश्चन डाउट होता है, आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हो तो ये मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है, जाइए फॉलो कर लीजिए, मैसेज कर सकते हो, ठीक है। क्लास नाइन्थ के इंपॉर्टेंट नोट्स, कुछ पीडीएफ और अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। टेलीग्राम पे जाइए, सर्च कीजिए जे एस के नाइन्थ क्लास, ठीक है। और चैनल पे इस वीडियो के माध्यम से आप पहली बार आए हो तो फटाफट से इसे सब्सक्राइब कर लो, और कर रखा है तो मेक श्योर बच्चों कि जो बेल नोटिफिकेशन होता है ना, एक बार चेक कर लेना कि आपने इसे ऑल पे सेट कर रखा है या नहीं, ठीक है। चलिए मैं तो तैयार हूं आपको मैप समझाने के लिए। क्या आप तैयार हैं बच्चों? Are you ready? चलिए शुरू करेंगे। तो यहाँ पे देखो, हमारा जो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैप है उसका टॉपिक है फ्रांस के मुख्य शहर। अब आपकी जो बुक है बच्चों उसमें ये वाला मैप दिया गया है। अब इसमें आप क्या याद रखें क्या याद ना, ना रखें, तो मेन चार जगह याद रखनी है। सबसे पहली है नानतेस, दूसरी है बोर्दो, हिंदी में जिसे हम बोर्डोक्स बोलते हैं, तीसरी है आपकी पेरिस और चौथी है आपकी मार्सिल्स। अब आप इसे कैसे याद रखोगे, क्योंकि भाई इसमें जो है ना पता नहीं कहाँ कहाँ पे दे रखा है, तो इसके लिए आपको मैं खाली मैप दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखो जहाँ जहाँ पे मैंने अंकित किए हुए हैं, पहली जो जगह है आपकी ये है नानतेस, ठीक है ना, आपकी ये जगह कौन सी है पहली, नानतेस। दूसरी जगह जो है ये है आपकी बोर्दो, ठीक है। तीसरी जगह जो है आपकी ये है आपका पेरिस, और चौथी जगह है आपकी यहाँ पे मार्सेल्स, ठीक है, या फिर मार्सेल्स कह सकते हो। अब इसका एक भरा हुआ मैप देख लो। यहाँ पे नानतेस आपका इस वाली जगह पे है, पेरिस आपका यहाँ पे है, बोर्दो आपका यहाँ पे है और मार्सेल्स आपका यहाँ पे आ जाता है। ओके, अब एक चीज़ को ध्यान से देखो, इन सभी को हम थोड़ा और अच्छे समझते हैं, इनके क्वेश्चन को समझते हैं कि इन सभी से कैसे कैसे क्वेश्चंस जो हैं आपके मिड टर्म एग्जाम और आपके फाइनल एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो कैसे कैसे क्वेश्चन है बच्चों, देखिए पहला क्वेश्चन जो रहेगा वो इस प्रकार से आएगा कि दास व्यापार से संबंधित एक बंदरगाह। तो दास व्यापार से संबंधित दो बंदरगाह हैं बच्चों। सबसे पहला है नानतेस, जो कि आपका इस वाली जगह पे दिया गया है, ठीक है। दूसरा बंदरगाह है बच्चों बोर्दो, ठीक है, नांतिस हो गया आपका यहाँ पे। दूसरा है बच्चों बोर्दो, जो कि आपका यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। उसके बाद में ये तो हमारा पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि जो राजधानी शहर है फ्रांस का वो कौन है, तो वो है बच्चों पेरिस, और पेरिस कहाँ पे है, इस जगह पे, ठीक है। फिर तीसरा आता है क्वेश्चन कि फ्रांस के नेशनल एंथम से संबंधित जो राज्य है उसके बारे में, तो वो है बच्चों मार्सेल्स, और मार्सेल्स कहाँ पे है, इस जगह पे, ठीक है। तो किस जगह के बारे में क्या क्वेश्चन बनेगा समझ गए अच्छे तरीके से। इसके अलावा आपके इसी मैप से चार से पांच जगह ऐसी हैं जो पूछी जा सकती हैं डायरेक्टली कि बताइए ये कहाँ पे है, बताइए ये कहाँ पे है, ठीक है। जिसमें सबसे पहले बच्चों देखो यहाँ पे आता है नॉर्मंडी, ठीक है, इस जगह पे आपका ब्रेस्ट आ जाता है, और ये जो था ना नानतेस और बोर्दो, इसके बीच में रफीफ आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे हमारा मार्सिल्स था तो इसके ऊपर यहाँ पे टुलूज आ जाता है और एक यहाँ पे एल्सिस आ जाता है। बस यही चीज़ें आपको याद रखनी है। तो कुल मिला के कितनी जगह आपने याद की, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं और उनके क्वेश्चंस वो तो सिर्फ आपके ये वाले हैं, ठीक है। उसके अलावा पहले तो आपका नानतेस हो गया, पेरिस हो गया, बोर्दो और मार्सिल्स हो गया। उसके बाद पांच जगह आपकी यहाँ पे हैं, पहली है नॉर्मंडी, फिर है ब्रेस्ट, फिर है रफेफ, फिर है टुलूज और ये आपका एल्सेस है, ठीक है। तो बच्चों आपके हर एक एग्ज़ाम के लिए, चाहे आपका नाइन्थ का मिड टर्म का एग्ज़ाम हो या फिर फाइनल का एग्ज़ाम हो, हिस्ट्री से अगर आपका जो फ्रांस का मैप आता है, मिड टर्म में तो यही आएगा, ठीक है, एक ही मैप है, लेकिन अगर फाइनल में आता है तो ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए, ठीक है। तो इसको करके जाना, सब कुछ मैंने आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझा दिया है, वो भी एनिमेशन के माध्यम से, ठीक है। अब जो बच्चों हमारी अगली वीडियो होगी ना, अगली वाली, उसमें आपको मैं geography के मैप समझाऊंगा, ठीक है। और geography के कम से कम दो से तीन ऐसे मैप समझाऊंगा जो कि हर साल पेपर में आते हैं, ठीक है। तो बच्चों आप geography की वीडियो को जरूर देखिएगा। geography की वीडियो का लिंक भी आपको मैं आई बटन में दे दूंगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो सभी बच्चे उसको जरूर से देखें। अब आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें, कमेंट में बताएं वीडियो कैसी लगी और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं बच्चों अगले सेशन में, अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना प्यारा सपोर्ट बनाए रखिए, पढ़ाई कीजिए। धन्यवाद। Jai Hind, Jai Bharat, वंदे मातरम।